Dream eleven and rario prediction में आप सभी का स्वागत है। आज की इस video में आपको बताऊंगा मैंने ये प्लेयर क्यों लिया, तो वो कौन सा प्लेयर है उसके बारे में बताऊंगा। बहुत ही अच्छा है, मैच विनिंग प्लेयर है और कल का मैच खेलेगा और ग्रैंड लीग का एक बेस्ट ऑप्शन है जो कि आपके पास होना चाहिए और बिल्कुल हिडन प्लेयर है और अभी तक आपको किसी ने नहीं बताया है। तो आज है 29 अप्रैल 23 और आज मैच खेला जाएगा KOL vs GT। तो आज की इस video में आपको बताऊंगा KOL vs GT Dream11 prediction and KOL vs GT Rario prediction, या फिर ये कहें KKR vs GT Dream11 prediction and KKR vs GT Rario prediction. Kolkata Knight Riders का यह मैच और किसका मैच, गुजरात टाइटंस का मैच बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोनों टीमें के लिए। तो video में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आप मेरे Telegram चैनल से कनेक्ट नहीं हुए हैं तो इस video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से कनेक्ट हो सकते हैं। और अगर मेरे main channel aryansh fantasy expert, जिसमें लगभग डेढ़ लाख सब्सक्राइबर हैं, उससे भी कनेक्ट नहीं हुए हैं तो उससे भी कनेक्ट हो सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो चलते हैं आज का video शुरू करते हैं और डायरेक्ट मैं आपको अपने मोबाइल की होम स्क्रीन में लेके आ गया हूँ। यहाँ पर है ड्रीम इलेवन का एप्लीकेशन, इसे ओपन करके मैं आपको आज की ड्रीम इलेवन team बताता हूँ और साथ ही rario टीम भी बताऊंगा। rario क्या है? rario D3 club एक ज़बरदस्त ऐप है जहां पर आप क्या कर सकते हैं, टीम बना सकते हैं, या फिर ये कहें फंटेसी ऐप है। ये मैच आपको दिखाई दे रहा है Kolkata Knight Riders versus Gujarat Titans और ये मैच दोनों टीमें के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज की इस video में आपको KKR versus GT Dream11 team बताऊंगा और साथ ही पिच रिपोर्ट के साथ साथ अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां भी दूंगा, जिससे क्या होगा, जिससे आप लोग भी ड्रीम इलेवन में अच्छी टीम बना सकते हैं। और rario D3 club एक ज़बरदस्त फंटेसी ऐप है, उसके बारे में भी बताऊंगा, लेकिन पहले बताऊंगा किसके बारे में, ड्रीम इलेवन के बारे में और ड्रीम टीम के बारे में, जो कि मेरी ड्रीम टीम होने वाली है। तो मैंने ड्रीम टीम बना ली है। अब आपको यहाँ पे कुछ अजीब दिख रहा होगा तो उसको भी डाउट क्लियर कर देता हूँ। मैंने टीम बनाकर इसलिए रखा है क्योंकि अगर मैं टीम बनाता हूँ वन बाई वन तो ज़्यादा समय आप लोगों का बर्बाद होता है, तो उसे बचाने के लिए। अब शार्दुल ठाकुर, मैंने ये प्लेयर क्यों लिया, मैंने ये प्लेयर क्यों लिया, अब उसको भी बताऊंगा, लेकिन पहले आप ये देख सकते हैं ये मेरी पूरी क्या है ड्रीम इलेवन team. आपको कैसी लगी comment करके बताना। अब नारायण जगदीशन है यहाँ पे, जो कि एक विकेट कीपर बल्लेबाज है और अपनी टीम के लिए कैप्टेंसी करता है, और यह एक ऐसा प्लेयर है जो कि रिद्धिमान साहा का सेम एज का है, लेकिन रिद्धिमान साहा से बेटर है, इसलिए मैंने इसे लिया। अब बैटिंग सेक्शन में मैं डेविड मिलर के साथ जाऊंगा। क्यों जाऊंगा बताता हूं, क्योंकि ये प्लेयर जो है South Africa T ten league से लेके अभी तक अभी तक ज़बरदस्त फॉर्म में है। और दूसरा अभिनव मनोहर जो कि एक सीनियर प्लेयर है, लेकिन अभी फ़िलहाल आईपीएल में पहली बार मौका मिल रहा है, इसलिए लास्ट मैच में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था और I hope आगे भी परफॉर्मेंस करता रहेगा, इसलिए मैंने लिया है और आपके लिए तुरुप का इक्का शामिल साबित हो सकता है। तो अगला प्लेयर जो है, अगला प्लेयर है आपके सामने, वो है आंद्रे रसेल। अब आंद्रे रसेल को क्यों लेना है? क्योंकि टीम के कोच ने बोला है आंद्रे रसेल को तो हम लोग किसी भी हालत में मिस नहीं कर सकते, और लास्ट मैच से मतलब लास्ट दो मैचों में इसे डेथ ओवर में गेंदबाजी भी कराई गई है और बैटिंग तो आनी ही है। तो मैं आज के मैच में रिंकू सिंह लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए आपको समझ में आ गया होगा। तो रिंकू सिंह से बेटर प्लेयर है शार्दुल ठाकुर आज के मैच के लिए, और विजय शंकर को तो लेना ही है क्योंकि गुजरात की बैटिंग कमज़ोर है, तो विजय शंकर को आपको हंड्रेड परसेंट लेना है। और अगला प्लेयर हार्दिक पांड्या, इसके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं समझता मैं, अगर आपको चाहिए इसके बारे में भी तो आप ले सकते हैं मेरी जानकारी मेरे Telegram चैनल पर। अब अगला प्लेयर मोहित शर्मा। अब मैंने मोहित शर्मा को इसलिए लिया है क्योंकि मोहित शर्मा हमेशा से मैं बोलता आ रहा हूं, यह डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है, एक सीनियर प्लेयर है। और उसके बाद वरुण चक्रवर्ती, यह एक ऐसा स्पिनर है जो कि आज इसे नहीं अपनी बंगाल की टीम के लिए बहुत दिनों से अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए आए हैं। और उसके बाद सुयश शर्मा और वरुण चक्रवर्ती और सुयश शर्मा, मैंने दोनों स्पिनर ले लिया है क्योंकि जो फास्ट बॉलर है वो शार्दुल ठाकुर मैंने ले लिया है। अब सुयश शर्मा को इंपैक्ट में लाया जाएगा तो भी इसे मैंने लिया है। अब अगला प्लेयर आपको दिखाई दे रहा है नूर अहमद। दुनिया में बहुत कम ऐसे बॉलर होते हैं नूर अहमद जैसे, यह एक चाइना मैन बॉलर है अफगानिस्तान का, और पिछले तीन मैचों में लगातार ड्रीम टीम का पार्ट रहा है और बहुत कम लोगों ने इसे सेलेक्ट किया है, इसीलिए मैं यहाँ पर आपके लिए लेकर आया हूँ सो that आप मिस ना हो। अब कैप्टन मैंने बना दिया है यहाँ पर नारायण जगदीशन को और आंद्रे रसल को वाइस कैप्टन, दोनों सेम टीम से हैं और दोनों को इसलिए बनाया है क्योंकि नारायण जगदीशन एक ज़बरदस्त फॉर्म में दिखता हुआ बल्लेबाज है, दिखता हुआ नहीं दिख रहा है। और उसके बाद आंद्रे रसल की तो डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे तो विकेट मिलने का चांस है और बल्लेबाजी तो आएगी ही। ये हो गई ग्रैंड लीग की टीम। अब स्मॉल लीग में अगर आप खेलना चाहते हैं तो आप नूर अहमद और विजय शंकर के साथ जा सकते हैं। क्यों बताता हूं, क्योंकि विजय शंकर एक ऐसा बल्लेबाज है, नंबर थ्री पे बल्लेबाजी करते हुए दिखेगा और पिछले के पिछले मैच में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था और सीनियर प्लेयर है। मैंने इसका डोमेस्टिक मैचों में देखा है, जब भी परफॉर्मेंस करता है लगातार करता है और लगातार ड्रीम टीम का पार्ट रहने वाला नूर अहमद को आप वाइस कैप्टन बना सकते हो। लेकिन टीम के जो प्लेयर हैं यही ग्यारह प्लेयर रहेंगे, यही चूजन प्लेयर हैं और KKR vs GT की आज की ड्रीम इलेवन टीम मेरी यही है। तो I hope आप लोगों को थोड़ा सा समझ में आया होगा, थोड़ा सा डिफरेंट है। अगर जब तक आप भेड़ बकरियों जैसे सबके पीछे नहीं जाओगे, थोड़ा सा अलग करोगे तभी आप विन करोगे। और मैंने इसी ट्रिक से तीन बार ग्रैंड लीग जीता है, तो आप लोग भी विन कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अब rario प्रेडिक्शन की तरफ। ड्रीम ड्रीम इलेवन prediction खत्म करके, तो rario प्रेडिक्शन में ये है rario D3 club का ऐप या फिर ये कहें rario app. अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किया है तो मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से डाउनलोड करो rario app और इन्जॉय करो, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा अलग है, अलग तरह से टीम बनाना है और अलग तरह से विन करना है और बिल्कुल फ्री एंट्री रहती है हर मैच में। तो चलिए ओपन करते हैं rario D3 club का ऐप और आपको भी विन कराते हैं मेरी तरह। तो rario D3 club का ऐप ओपन हो गया है। अब अगर आप rario D3 club खेल रहे हैं, खेलना चाहते हैं, तो आप लोगों को बहुत सारे डाउट होंगे कि rario क्या है, rario kaise khele, rario me team kaise banaye, rario में पहली बार कैसे खेलें, rario में प्लेयर कार्ड्स कैसे खरीदें, rario में प्लेयर कार्ड्स कैसे सेल करें, rario kaise khelte hai, rario में कैसे खेलें, तो आप मेरे चैनल पर जाके चेक कर सकते हैं। मैंने बहुत सारे ऑलरेडी वीडियोज बनाया है। अब ये सचिन तेंदुलकर का प्लेयर कार्ड्स कहाँ पर यूज होगा, इसका भी मैंने वीडियो बनाया है, जल्दी ही आप जाके चेक करो। लेकिन आज की वीडियो में आपको KOL vs GT या फिर ये कहें Kolkata Knight Riders versus Gujarat Titans की D3 team बताने वाला हूँ। ड्रीम इलेवन टीम तो मैंने बता दिया, अब D3 team बताने वाला हूँ। इसमें चार तरह के कॉन्टेस्ट होते हैं। तो ब्रॉन्ज कॉन्टेस्ट जो है एंट्री फॉर फ्री, ये है ब्रॉन्ज कॉन्टेस्ट। इसे तीन ब्रॉन्ज कार्ड चाहिए तो मैं इसमें ज्वाइन करूंगा क्योंकि सभी लोग इसी में ज्वाइन करते हैं और यह ग्रैंड लीग ही है rario D3 club का। अब मैंने इतने सारे प्लेयर कार्ड्स खरीद के रखे हैं, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा। आंद्रे रसेल का भी 20% एक्सपी, डेविड मिलर का भी 20% एक्सपी, तो बहुत सारे प्लेयर कार्ड्स आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। डेविड बीजा से लेके जेसन रॉय तक मेरे पास प्लेयर हैं और वो लोकी फर्गुसन भी यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो मेरे पास बहुत सारे ज़बरदस्त ज़बरदस्त प्लेयर के प्लेयर कार्ड्स अवेलेबल हैं। लेकिन मैं D3 team बनाऊंगा, थोड़ा सा डिफरेंट बनाऊंगा, क्योंकि D3 जब से स्टार्ट हुआ है rario D3 club या फिर ये कहें D3 जब से शुरू हुआ है CPL से लास्ट ईयर से, तब से मैं खेल रहा हूँ और मैंने जो ऑब्जर्व किया, मैंने जैसे विन किया, मैं आपको वही ट्रिक बताता हूँ। तो पहले मैं लेना लेना चाहूँगा आंद्रे रसेल और डेविड मिलर। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों का क्या है ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट, तो मैंने दोनों को ले लिया है, आंद्रे रसेल और डेविड मिलर को। अब जो तीसरा प्लेयर होगा उसके लिए मैं ऐसा प्लेयर चूज करूंगा जो सबकी आंखों से ओझल है, लेकिन उसकी एक्सपी होनी चाहिए। एक्सपी कितनी होनी चाहिए? मिनिमम पंद्रह परसेंट। तो यहाँ पे मिल गया मुझे नारायण जगदीशन, सबकी आंखों से ओझल है, सात परसेंट एक्सपी ये और दस परसेंट न्यू सीजन वाला कार्ड है, तो, तो टोटल कितनी हो गई सेवनटीन परसेंट एक्सपी। तो पंद्रह परसेंट या इससे अधिक की एक्सपी होती है तो मैं उसे अपनी टीम में लेता हूँ। और मैं कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाऊंगा, तो चलिए सेलेक्ट कैप्टन पे करते हैं और कैप्टन बनाने की नंबर आता है, कैप्टन बनाते हैं। तो ठीक है, तो सेलेक्ट कैप्टन, कैप्टन जब आप करेंगे तो आपको थोड़ा सा एक चीज़ ध्यान में रखना है, आपको यहाँ पर वो नहीं करना है जो सब लोग करते हैं। सब लोग क्या करते हैं, आंद्रे रसेल डेविड मिलर ज़्यादा बिग प्लेयर है, आप लोग इसे कैप्टन बना के चले जाते हो। तो यहाँ पे ऐसा नहीं करना है। यहाँ पे क्या करना है, क्योंकि इसे मैं नहीं बनाऊंगा क्योंकि बीस परसेंट एक्सपी और बहुत सारे लोगों के पास है, ये पुराना प्लेयर है। अब आपको नए प्लेयर को यहाँ पर कैप्टन बनाना है। तो नया प्लेयर कौन है, वो है नारायण जगदीशन, क्योंकि पुराने प्लेयर को सभी जानते हैं और सभी लोग उसे कैप्टन वाइस कैप्टन बनाते हैं। तो आप लोगों को थोड़ा सा अलग करना है और बैटिंग भी आएगी और विकेट कीपिंग भी करेगा। तो नारायण जगदीशन रहने वाला है मेरा आज का कैप्टन। तो ये हो गई मेरी डी थ्री की टीम। अगर आपके पास ये तीन प्लेयर कार्ड्स नहीं है तो इसके अलावा मैं और दो प्लेयर आपको कार्ड्स आपको सजेस्ट कर देता हूँ। अगर वो दो प्लेयर कार्ड्स आपके पास हैं तो आप उनको लेकर भी डी थ्री की टीम बना सकते हैं। तो पहला प्लेयर कार्ड्स आपकी स्क्रीन में है, वो है वो है नौ डॉलर में मिलने वाला, नौ डॉलर में इसका सिल्वर कार्ड मिल रहा, ब्रोंज कार्ड तो दो डॉलर में ही मिलेगा। तो वो है नूर अहमद, अफगानिस्तान का चाइनामैन बॉलर, लगातार तीन मैचों में ड्रीम टीम का पार्ट रहने वाला और ये ऑल ओवर the world की लीग खेलता है। अगर अभी तक आपने इसका प्लेयर कार्ड्स भी नहीं खरीदा है तो जाके खरीद सकते हैं, क्योंकि यही फ्यूचर है। राशिद खान, मुजीबुर रहमान के बाद नूर अहमद ही खेलने वाला है ऑल ओवर the world की लीग। और ये क्या रह चुका है, ये काउंटी भी खोल चुका है, तो इसलिए आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो GT vs KKR का जो मैच होने वाला है तो उसके लिए आप खेल सकते हैं, यूज कर सकते हैं नूर अहमद को, चौथा प्लेयर। तो चलिए अब चलते हैं पांचवें प्लेयर की तरफ। तो पांचवा प्लेयर कौन है उसके बारे में बताता हूँ, जो कि अगर आपके पास उसका प्लेयर कार्ड है तो आप उसे अपनी डी थ्री टीम में रख सकते हैं और कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं। वाइस कैप्टन तो rario d3 club में बनता ही नहीं है, तो क्या बनाना पड़ेगा, कैप्टन ही बनाना पड़ेगा। तो चलिए rario prediction में चलते हैं, उस प्लेयर को सर्च करके आपको बताता हूँ। तो वो प्लेयर यहाँ पे बहुत सारे प्लेयर दिख जाएंगे। तो मैंने एक चीज़ और बताया है अपने दो तीन नए नए वीडियोज अपलोड किए हैं जहां पे मैंने बताया है कि कौन से प्लेयर कार्ड्स लेने चाहिए, कौन से प्लेयर कार्ड खरीदने चाहिए, कौन से नहीं खरीदने चाहिए, तो उस वीडियोज को जरूर देखना। तो चलिए वो अगला प्लेयर है और लास्ट प्लेयर है वो है जेसन रॉय। अगर आपके पास जेसन रॉय का प्लेयर कार्ड्स है, लेकिन प्लेयर कार्ड्स तो हो सकता है सबके पास हो, लेकिन एक्सपी अगर पंद्रह परसेंट या इससे अधिक है तभी इसे अपनी टीम में लेना और कैप्टन बनाना, क्योंकि एक्सपी कम मतलब विन करने के चांसेस उतने ही ज़्यादा कम, एक्सपी ज़्यादा मतलब विन करने के चांसेस उतने ही ज़्यादा हैं। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। और पिच जो है कल की, आज कल की नहीं आज की पिच जो रहने वाली है स्पिनर के लिए मददगार रहने वाली है। और शुरू में शुरू में क्या होगी, शुरू में बैटिंग पिच समझ में आएगी क्योंकि बाउंस वगैरह मिलेगा नहीं, तो पावर प्ले में अच्छे रन बनते हुए नज़र आ जाएंगे। तो आई होप आज का वीडियो और आज की ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो एक बार लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.